इस activity में हम A plus B का whole square को proof करेंगे तो उसके लिए हम geometrical proof के लिए max पहले square लूँगा तो ये मेरे पास square है जो कि 6 by 6 का है ठीक है? तो अब इसमें से हम क्या करेंगे? इसमें से हम पहले तो 4 by 4 का square काटेंगे तो ये 4 by 4 का है और ये हमारे पास 2 by 2 का है लेकिन ये हमारे पास क्या बन गया है? rectangle अब इनको हम names देंगे अब इन 4 parts को मैं cutting करके दिखाता हूँ A है हमारा A square, B square और ये A, B parts है ठीक है? अब mathematical कैसे proof करेंगे? तो इन 4 का area यहाँ पे plus होएगा ठीक है? तो means A square plus A, B square plus area L into B means B into A plus B into A, तो कितना आ गया? A square plus B square plus 2 A, B जो की हमारा था A plus B का whole square ठीक है? तो यहाँ पे अगर मैं scale से measure करूँ तो ये हमारा पूरा 6 by 6 का था तो 6 by 6 का क्या मतलब है? 36, तो यहाँ पे मैं अगर measure करूँ तो A का square यहाँ से 4 into 4, 4 square plus ये 2 into 2, 2 का square plus L into B, 4 into 2 प्लस L into B, 4 into 2, तो ये है 16 plus 4 plus 8 plus 8, तो ये total कितना आ रहे है हमारे पास? 36 आ रहे है, तो ये हमारा 36 है, ठीक है? तो ये हमारे पास proof हो गया, A plus B का whole square का, ठीक है? 40 है